ये आकाशवाणी है। SWADHEENTA KI AMAR-GAATHA प्रस्तुत है देश की स्वाधीनता के लिए किए गए त्याग, बलिदान और संघर्ष की अनगिनत सुनी अनसुनी कहानियों पर केंद्रित हमारा ये विशेष धारावाहिक SWADHEENTA KI AMAR-GAATHA। लेखक हैं डॉक्टर हरिकृष्ण देवसरे और निर्देशक वीरेन मुंशी। आज सुनते हैं इस धारावाहिक की सातवीं कड़ी।
मातृभूमि की बलिवेदी पर हँसते हँसते, मातृभूमि की बलिवेदी पर हँसते हँसते, चढ़ा गए जो शीश वीर बलिदानी, चढ़ा गए जो शीश वीर बलिदानी, छाती पर लिख गए वो ही काल की, आजादी की अमर कहानी, आजादी की अमर कहानी, अमर कहानी, अमर कहानी, अमर कहानी, अमर कहानी।
नारायण राव, ये तो गजब की प्रतिभा वाला आदमी है।
जी हाँ रंगो बापूजी, मैंने इसके बारे में यहाँ लंदन में कुछ लोगों से बात की है तो उन्होंने बड़ी तारीफ की है इसकी।
हम्म, अजीमुल्ला खां नाम बताया था ना?
हाँ, यही नाम है।
एक तो गुणी, दूसरे है भी खूबसूरत। देखो ना, गोरी मेमे कैसे चहक चहक कर उसके साथ नाचने आ जाती हैं।
पता चला है कि यहाँ लंदन के बहुत से बड़े लोगों से और अच्छे घरानों से इनके ताल्लुकात हैं,
जरूर होंगे, ये तो व्यक्ति ही ऐसा है। मैं इसको कई दिनों से देख रहा हूं। मुझे क्या पता था कि पेशवा नाना साहब की तरफ से पेंशन बहाल कराने आया है।
लेकिन इतनी सब बातों के बावजूद कामयाबी नहीं मिली। पता नहीं अंग्रेज किस मिट्टी के बने हैं, किसी बात का, किसी दलील का असर ही नहीं होता।
हाँ, यही तो मुझे दुख है नारायण राव। हम कितनी उम्मीदें लेकर सतारा से चले थे। हमने सोचा था कि लंदन में हमें न्याय मिलेगा, प्रताप सिंह के दत्तक पुत्र को राज वापस मिल जाएगा, पर हमें अब खाली हाथ ही लौटना पड़ेगा।
रंगो बापूजी, इस वक्त वहां हिंदुस्तान में जितना अन्याय, अत्याचार और पाप ये अंग्रेज कर रहे हैं, क्या इससे मुक्ति पाने का कोई उपाय नहीं है?
हाँ, अब तो लगता है कि ऐसा ही कोई रास्ता खोजना पड़ेगा जिससे अंग्रेजों के अन्याय और जुल्मों से हमें राहत मिले।
जी।
सुनो नारायण राव, मेरा ये पर्चा जरा वेटर के जरिए अजीमुल्ला खां तक पहुंचा दो।
जी। बेहतर।
मैं हिंदुस्तान से आया हूं, हम एक ही मंजिल के राही हैं, आपसे मिलना चाहता हूं। <laughs>
भाई मैं तो सचमुच चौंका था कि इस होटल में मेरा हमराही कौन आ गया।
मैं ब्रिटिश ऑफिस में भी आपको कई बार देख चुका था। फिर जब पता चला कि आप नाना साहब की तरफ से आए हैं तो मिलने की बहुत इच्छा हो रही थी।
हाँ, लेकिन मिले भी तो कैसे? एक ही मंजिल के दो हताश यात्री।
अजीमुल्ला खान साहब, क्या आपने वाकई हार मान ली है? अगर ऐसा हुआ तो क्या आपको नहीं लगता कि हिंदुस्तान को फिरंगी एक उजड़ा हुआ कब्रिस्तान बना देंगे?
जिस तरह के वहशियाना जुल्म हिंदुस्तानियों पर फिरंगी कर रहे हैं, उन्हें अगर रोका ना गया तो यही होगा।
मैं भी मैं भी इसी सवाल का जवाब खोज रहा हूं। फिरंगियों के अन्याय और अत्याचार को रोकने का तरीका क्या है?
ईंट का जवाब पत्थर से दो।
यानी युद्ध, क्रांति।
हाँ रंगो बापूजी, उन्होंने हमारी फूट का फायदा उठाया है, आपस में एकता ना होने का फायदा उठाया, हमें राष्ट्रभक्ति की कमी का फायदा उठाया, हमारे लोगों में चंद रुपयों के लिए मुल्क के साथ गद्दारी करने की कमजोरी का फायदा उठाया और अपनी फौजी ताकत से हमें दबा दिया, हमें तबाह कर दिया है। जब तक हम अपनी बिखरी ताकत को समेटकर फिरंगियों को पूरी ताकत से मुल्क के बाहर नहीं खदेड़ देते, तब तक ये जुल्म होते रहेंगे।
मतलब ये कि हमें अब दो टूक फैसले के लिए कमर कसनी होगी।
इसके अलावा रंगो बापूजी, हमारे पास चारा क्या है?
अजीमुल्ला खान साहब, इतना बड़ा मुल्क, चालाक दुश्मन, हमारी अपनी कमजोरियां, इनके रहते क्या ये मुमकिन है कि फिरंगियों को मुल्क से बाहर निकाल दें?
चलिए हिंदुस्तान पहुंचकर कुछ करते हैं।
जी।
रंगो बापूजी तो लंदन से चलकर सीधे सतारा पहुंचे और अजीमुल्ला खां यूरोप और एशिया के देशों की यात्रा करते हुए वापस बिठुर आए। उधर रंगो बापूजी दक्षिण के राजाओं के साथ मंत्रणा में जुट गए। इधर बिठुर में अजीमुल्ला खां, नाना साहब और तात्या टोपे सक्रिय हो गए।
नाना साहब, मैंने लंदन में अंग्रेज लोगों को बहुत नजदीक से देखा है, समझा है। हिंदुस्तान उनके लिए सोने की चिड़िया साबित हुआ है। कंपनी के डायरेक्टर सिर्फ अपना स्वार्थ देखते हैं। इसके लिए उन्हें बेईमानी, धोखा या घटिया से घटिया हरकत करना तक मंजूर है।
तो क्या उनके यहाँ कोई कानून नहीं है?
तात्या साहब, कानून उनके मुल्क का अलग है। हमारे लिए कानून वही है जिससे अंग्रेजों का मतलब सिद्ध होता है।
हम्म, यानी तुम ये कहना चाहते हो अजीमुल्ला कि अंग्रेज लोग प्रार्थना पत्र की भाषा नहीं समझते।
हाँ नाना साहब, हाँ। हमारे प्रार्थना पत्रों पर तो वो विचार तक नहीं करते। सतारा के रंगो बापूजी भी तो गए थे, क्या हुआ? उनका तो प्रार्थना पत्र तक हाथ में नहीं लिया उन्होंने। ये कहकर लौटा दिया कि कंपनी ने अपने कानून से जो फैसला किया है वही सही है, उसके खिलाफ कोई शिकायत नहीं सुनी जा सकती।
इसका तो यही मतलब हुआ कि हिंदुस्तान में अंग्रेज जुल्म, जबरदस्ती और अन्याय की जो राजनीति चला रहे हैं, उसे लंदन का समर्थन मिला हुआ है।
जाहिर है वो यहां के अंग्रेजों की सारी कार्रवाई को ठीक मानते हैं। लॉर्ड डलहौजी की वहां बड़ी तारीफ की जाती है, उसका नाम वो लोग बड़े सम्मान से लेते हैं।
तब तो एक ही रास्ता बचता है अजीमुल्ला, सारा देश फिरंगियों के खिलाफ एकजुट होकर खड़ा हो जाए या सदियों के लिए हम गुलाम बन जाएं, अपना धर्म, अपनी संस्कृति, अपना वजूद ही खत्म कर दें।
नाना साहब, इस वक्त मुझे कर्नाटक के टीपू सुल्तान की बात याद आ रही है जो उसने मरते वक्त कही थी। सौ दिन भेड़ की तरह जीने से अच्छा है एक दिन शेर की तरह लड़कर मर जाना।
हाँ, यही एक बेहतर तरीका है, लेकिन इसके लिए सारे राजाओं और जनता को संगठित करना होगा, सारे देश की ताकत को इकट्ठा करना होगा। काम मुश्किल भी है और फिर फिरंगियों से सावधान होकर करना होगा।
बेशक नाना साहब, काम मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन भी नहीं है। लेकिन इस काम के लिए हमें एक रहनुमा चाहिए होगा।
क्यों? नाना साहब से अच्छा रहनुमा कौन हो सकता है?
तात्या साहब, आप मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए। मुल्क के सारे राजाओं को, उनकी प्रजा को क्या नाना साहब की रहनुमाई मंजूर होगी? नाना साहब हर तरह से योग्य होकर भी जरूरी नहीं है कि मुल्क के सारे राजाओं के लिए रहनुमा कबूल हो जाएं।
तात्या, अजीमुल्ला ठीक कह रहे हैं। हमें एक ऐसी शख्सियत को रहनुमा बनाना होगा जिसको हिंदू और मुसलमान दोनों तरह के शासक और प्रजा मान ले। और मेरी समझ से इसके लिए बहादुर शाह जफर से बेहतर कोई नहीं हो सकता।
हाँ, ये प्रस्ताव ज्यादा बेहतर है।
लेकिन बहादुर शाह जफर इतना बूढ़ा हो चुका है कि वो खुद अपनी और लाल किले की रक्षा तो कर नहीं पा रहा। इतने बड़े मुल्क और देशव्यापी क्रांति को कैसे संभालेगा?
तात्या, माना कि बहादुर शाह जफर बूढ़ा हो गया है, लेकिन है तो बादशाह। एक ऐसा व्यक्ति तो है जिसके झंडे के नीचे देश की सभी रियासतें एकजुट हो सके। एक बार, एक बार हम मिलकर अंग्रेजों को देश से निकाल दें, फिर अपने शासन को हम नए सिरे से चला लेंगे।
नाना साहब, अगर हमने अलग-अलग टुकड़ों में बंटकर क्रांति की तो उससे हमारे हाथ सिर्फ नाकामी ही आएगी। जरूरत इसकी है कि एक ऐसा संगठन तैयार करें जो पूरे मुल्क में एक ही दिन एक ही समय क्रांति का विस्फोट करे। इससे अंग्रेज घबरा जाएंगे। पूरे मुल्क में उठे विद्रोह को दबा पाना उनके लिए मुश्किल हो जाएगा और तब वो भागते हुए नजर आएंगे।
हम्म, तो इसके लिए सबसे पहले हमें बहादुर शाह जफर से मिलकर उन्हें राजी करना होगा। सोचना यह है कि ये हमारी मुलाकात हो कैसे?
हाँ, अंग्रेजों को शक नहीं होना चाहिए।
क्यों ना हम तीर्थ यात्रा का बहाना बनाकर निकलें। रास्ते में जो जो जगह मिलेंगी वहां हम अपना काम करते चलेंगे। इसी तरह हम मथुरा, वृंदावन जाएंगे और फिर दिल्ली। भला अंग्रेजों को क्यों शक होगा?
<laughs> यूं भी अंग्रेज अभी तक आपको अपना दोस्त ही मानते हैं। अगर उनकी आप पर मेहरबानी ना होती तो डलहौजी ने बिठूर भी हथिया लिया होता।
हाँ, इस मेहरबानी की वजह से उन्हें हम पर कोई शक भी न होगा। तो हम तैयारी शुरू कर दें। सबसे पहले दिल्ली की तरफ कदम बढ़ाएं।
हाँ, इस काम में देर क्यों की जाए?
नाना साहब अजीमुल्ला खां और नाना साहब के भाई बाला साहब तीर्थ यात्रा का बहाना बनाकर बिठुर से रवाना हुए। सबसे पहले ये लोग दिल्ली पहुंचे। लाल किले के दीवाने खास में बहादुर शाह जफर, बेगम जीनत महल और दिल्ली के खास खास लोगों के साथ इन लोगों की गुप्त बातचीत हुई। सारी योजना पर विचार हुआ। बहादुर शाह जफर और बेगम जीनत महल ने अपनी ओर से पूरी मदद का भरोसा दिलाया, लेकिन दूसरी तरफ नाना साहब जहां जहां जाते वहां के अंग्रेज अफसर को जाकर पूरा सम्मान देते और उससे मुलाकात करते। इसका मकसद यही था कि अंग्रेजों को किसी तरह का शक न हो और किसी स्थानीय राजा या व्यक्ति से मुलाकात को वे रस्मी मुलाकात ही समझें।
दिल्ली से चलकर नाना साहब अंबाला गए, फिर बहुत से दूसरे स्थानों से होते हुए लखनऊ पहुंचे। लखनऊ में नाना साहब का स्वागत बड़ी धूमधाम से हुआ। वहां उनके सम्मान में एक जुलूस निकाला गया। इसके बाद वाजिद अली शाह की बेगम हजरत महल और वजीर अली नकी खां से गुप्त मंत्रणा हुई। क्रांति की पूरी योजना में उन्होंने हर तरह से काम करने और मदद देने में उत्सुकता दिखाई। इसके बाद नाना साहब कालपी होते हुए बिठुर वापस आ गए। एक अंग्रेज इतिहासकार रसेल ने लिखा है,
अपनी इस यात्रा के दौरान नाना साहब और अजीमुल्ला खां गुपचुप तरीके से उन सब अंग्रेजी छावनियों में भी गए थे जिनमें भारतीय सिपाही थे। वहां भी उन्होंने क्रांति का मंत्र दिया था और उन्हें अगले संदेश की प्रतीक्षा करने को कहा था।
अजीमुल्ला खां, अपने इस यात्रा से यह तो साफ पता चल चुका है कि अंग्रेजों के जुल्मों से पूरे देश की प्रजा परेशान है। वो इन जुल्मों को खत्म करने के लिए उठाए जाने वाले हर कदम के साथ पूरी तरह समर्पण भाव से चलने को तैयार है।
और यह भी कि अंग्रेजों ने जिस तरह अपना राज कायम किया है उससे उन्हें अभी किसी किस्म के खतरे का अंदेशा नहीं है। वो ये मान बैठे हैं कि हिंदुस्तानी बहुत कमजोर हो चुके हैं और वो उनके खिलाफ सिर तो क्या नजर उठाकर देखने की भी हिम्मत नहीं रखते।
यानी ये एक अच्छा मौका है जबकि एक संगठित विद्रोह भड़काया जा सकता है।
हाँ, हालात तो ऐसे ही हैं।
तो फिर हमें देश भर के उन तमाम राजाओं और लोगों को क्रांति का संदेश भेजना चाहिए जिनसे हमारा संपर्क नहीं हुआ है, ताकि वो भी हमारे कार्यक्रम को समझें और तैयारी करें। मैं समझता हूं कि ये काम बाबा भट्ट को सौंप दे। वो हमारे खास आदमी हैं। खतों को हमारी तरफ से बाबा भट्ट लिखेंगे। खतों का मजमून ये होगा कि अंग्रेज देश, धर्म और संस्कृति के दुश्मन हैं। वो हमारी जड़ों को उखाड़ना चाहते हैं, यहां तक कि हमारा धर्म तक बदलना चाहते हैं। इसलिए वक्त आ गया है कि हम एकजुट होकर पूरी ताकत से अंग्रेजों को उखाड़ फेंकें। इस क्रांति में सभी लोग खुले दिल से हिस्सा लें।
और इस बात को गुप्त रखें। हमारे अगले संदेश का इंतजार करें। क्रांति पूरे देश में एक ही दिन होगी और उस तारीख का इंतजार करें।
मैं समझता हूं ऐसे ही मजमून वाला खत भेजना ठीक होगा।
अंग्रेजों के साथ जो भारतीय सिपाहियों की फौज है, उसमें क्रांति की आग फूंकने की जिम्मेदारी ज्वाला प्रसाद को दो। वो हर तरह के लोगों से घुल मिल जाता है और दूसरे तरीके भी आते हैं उसे।
हाँ, ज्वाला प्रसाद इसके लिए ठीक रहेंगे।
<laughs> मेरे ख्याल से आम जनता को भी क्रांति के लिए तैयार करना जरूरी है।
आम जनता को क्रांति की तैयारी करने का काम अजीमुल्ला साहब करेंगे। ये तीनों लोग मुझे बताते रहेंगे कि किस काम में कितना आगे बढ़े हैं। तात्या टोपे, आप मेरे खास सलाहकार की हैसियत से काम करते रहेंगे।
हम्म।
ठीक है, सारा काम कल सुबह से शुरू हो जाएगा।
नाना साहब ने बिठुर में बैठे-बैठे ही भारत भर में चारों ओर अपने गुप्त दूत और प्रचारक भेज दिए थे। ये दूत न केवल सावधानी से राजा और प्रजा का मन टटोलकर क्रांति की चर्चा करते थे, बल्कि क्रांति के लिए जनता के बीच उपयुक्त वातावरण भी बनाते थे।
इतिहासकार लिखते हैं कि नाना साहब के विशेष दूत दिल्ली से लेकर मैसूर तक सब भारतीय नरेशों के दरबार में पहुँचे। बहुत से गुप्त प्रचारक कंपनी की सारी देशी फौजों तथा जनता को अपनी ओर करने के लिए निकल पड़े थे।
सर जॉन के इंडियन म्यूटनी नामक पुस्तक के प्रथम भाग में लिखता है, एक देशी दरबार से दूसरे दरबार तक विशाल भारतीय महाद्वीप के एक सिरे से दूसरे सिरे तक नाना साहब के दूत पत्र लेकर घूम चुके थे। इन पत्रों में होशियारी के साथ और शायद रहस्यपूर्ण शब्दों में भिन्न भिन्न धर्मों के नरेशों और सरदारों को सलाह दी गई थी और उन्हें आमंत्रित किया गया था कि आप लोग आगामी युद्ध में भाग लें।
अंग्रेजों के खिलाफ रची गई इस क्रांति योजना का काम पूरे देश में बड़ी तेजी से फैलने लगा था। अधिकांश अंग्रेजी थानों में पुलिस, अनेक सरकारी मुलाजिम और अंग्रेजों के बावर्ची और भिश्ती तक इसमें शामिल हो चुके थे।
कहीं-कहीं अंग्रेजों ने यदि किसी प्रचारक को पकड़ा भी तो उससे राज की बात उगलवा ना सके। A narrative of the Indian revolt के मेरठ नैरेटिव अध्याय में लिखा गया है कि एक बार मेरठ छावनी के पास कोई फकीर ठहरा हुआ था और वो क्रांति का प्रचार कर रहा था। अंग्रेजों ने उसे बाहर निकाल दिया। वो फकीर अपने हाथी पर बैठकर पास के गांव चला गया। दरअसल साधु और फकीर के वेश में घूम रहे क्रांति प्रचारकों को सवारी के लिए हाथी और रक्षा के लिए सशस्त्र सिपाही भी मिले हुए थे। इतिहास लेखक लिखते हैं कि काशी, प्रयाग, हरिद्वार जैसे तमाम धार्मिक स्थानों पर अंग्रेजी राज के नाश के लिए यज्ञ और प्रार्थनाएं होने लगी थीं। दूसरी तरफ जनता के बीच क्रांति प्रचारक तमाशों, पवाड़ों, लावणियों, कठपुतलियों और नाटकों का सहारा लेकर भी क्रांति का संदेश पहुंचा रहे थे। उधर वाजिद अली शाह के वजीर अली नकी खां और बेगम हजरत महल ने भी फकीरों और साधुओं के रूप में अपने गुप्त दूत उत्तर भारत के तमाम देशी फौजों में भेजे थे। उन्होंने अंग्रेजों की फौजों के अफसरों के साथ गुप्त पत्र व्यवहार भी किया था। बेगम हजरत महल ने अवध के तमाम रईसों और जनता को राष्ट्रीय क्रांति के लिए तैयार किया था। इतिहास लेखक लिखता है कि अली नकी खां के निमंत्रण पर हजारों हिंदू सिपाहियों और उनके अफसरों ने गंगा जल लेकर और मुसलमानों ने कुरान पाक हाथ में लेकर राष्ट्रीय संग्राम में भाग लेने और अंग्रेजों को देश से बाहर निकालने की शपथ ली थी। क्रांति के उन हजारों प्रचारकों में जिन्होंने घूम-घूम कर जनता के दिलों को अपनी तरफ किया, उनमें एक नाम फैजाबाद के एक जमींदार मौलवी अहमद शाह का है। लखनऊ, आगरा और उनके आसपास के तमाम शहरों में दस-दस हजार आदमी मौलवी अहमद शाह की तकरीर सुनने के लिए जमा होते थे। हिंदू और मुसलमान अपनी सौ साल की पराधीनता की कहानी सुनकर मौलवी अहमद शाह के सामने ये शपथ लेकर उठते थे कि हम लोग आगामी स्वाधीनता संग्राम में अपने प्राणों की बाजी लगा देंगे।
अजीमुल्ला, कोई नई खबर?
नाना साहब, इस वक्त पूरे मुल्क में क्रांति का संदेश फैल चुका है। जिन राजाओं ने शुरू शुरू में हमारे खतों का जवाब नहीं दिया था, वो भी अब खुफिया खत भेज भेज कर अपनी तैयारी की खबरें दे रहे हैं।
हम्म, लेकिन अंग्रेजों की क्या खबर है?
वो इस पूरी योजना से एकदम बेखबर हैं।
और इसी में हमारी सफलता है।
हाँ नाना साहब, सारे क्रांति प्रचारक, सारे जनता में जबरदस्त जोश है और सब अपने अपने दिलों में क्रांति का राज छिपाए बस इंतजार कर रहे हैं उस तारीख और दिन का जब क्रांति शुरू होनी है।
तात्या, मैं इस बारे में कई दिनों से सोच रहा हूं, लेकिन उससे पहले मैं हर तरह से संतुष्ट होना चाहता हूं कि देश का कोई हिस्सा ऐसा ना हो जो क्रांति में हिस्सा ना ले रहा हो या जिसकी कमजोरी का फायदा अंग्रेजों को मिल जाए।
आप ठीक कहते हैं नाना साहब, पर मैं आपको यकीन दिला रहा हूं कि इस वक्त पूरा देश तैयार है।
हम्म, अजीमुल्ला, तुम्हारी क्या राय है?
तात्या टोपे ठीक कह रहे हैं नाना साहब। इस वक्त क्रांति के पांच मुख्य केंद्र बन गए हैं: दिल्ली, बिठोर, लखनऊ, कलकत्ता और सतारा। दिल्ली में बहादुर शाह जफर की बेगम जीनत महल, बिठूर में आप, लखनऊ में वाजिद अली शाह की बेगम हजरत महल, कलकत्ते में वाजिद अली शाह के वजीर अली नकी खां और सतारा में रंगो बापूजी पूरी तरह से काम कर रहे हैं।
सबसे अच्छी बात यह है नाना साहब, हमारे इस काम के लिए धन की कोई कमी नहीं है। हजारों रईसों और साहूकारों ने अपनी थैलियां खोल दी हैं।
अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी खबर है। अजीमुल्ला, हम लोगों ने क्रांति का संदेश भेजने के लिए कमल का फूल और रोटी दो मुख्य चिन्ह तय किए थे। उससे भी क्रांति का प्रचार करने में जरूर मदद मिली होगी।
बहुत मदद मिली है नाना साहब। जानते हैं, जो पलटने हमारे काम में शामिल हैं उनमें कमल का फूल घुमाया गया है। हुआ यूं कि एक पलटन का सिपाही फूल लेकर दूसरी पलटन में गया।
हम्म,
वहां वो फूल पूरी पलटन के सिपाहियों के हाथों से निकला।
ठीक।
जिसके हाथ में सबसे आखिर में फूल आया, उसका फर्ज है कि वो अपने पास की दूसरी पलटन में जाकर वो फूल पहुंचा दे।
हम्म,
इसका मतलब है कि पिछली पलटन के सब सिपाही क्रांति के लिए तैयार हैं। अब तुम भी तैयार हो जाओ।
बहुत खूब, बहुत खूब। मैं समझ सकता हूं कि लोगों में क्रांति का जज्बा कितना जबरदस्त है।
नाना साहब, यही हाल रोटी के संकेत का है। आपको जानकर ताज्जुब होगा कि कुछ ही महीनों में इन रोटियों ने भारत जैसे बड़े देश के एक एक गांव में पहुंचकर क्रांति का संदेश दे दिया है।
वाह, सचमुच सचमुच आश्चर्य की बात है, पर यह हुआ कैसे?
हुआ ये कि एक गांव का चौकीदार दूसरे गांव के चौकीदार के पास रोटियां ले गया। वो चौकीदार उन रोटियों को गांव के दूसरे लोगों को खिलाता और फिर उसी तरह की ताजी रोटियां बनवाकर अपने पास के गांव में जाकर पहुंचा आता।
हम्म।
इसका मतलब ये हुआ कि पिछले गांव की जनता राष्ट्रीय क्रांति में भाग लेने को तैयार है।
हाँ, तो इसका मतलब यह है कि अब क्रांति की तारीख तय करके सबको जल्दी से खबर देनी चाहिए।
हाँ, मैं भी यही कहना चाहता हूं।
हाँ, अब देर नहीं करनी चाहिए।
हम्म, तो ठीक है, मैं आज ही लखनऊ जाकर बेगम हजरत महल से बात करूंगा और क्रांति की तारीख तय करूंगा।
और इस तरह नाना साहब ने समूचे भारत में क्रांति को एक साथ शुरू करने की तारीख तय कर दी, रविवार 31 मई 1857। इसकी सूचना भी सभी को पूरे देश में हर कोने में दे दी गई।
मातृभूमि की बलिवेदी पर हंसते हंसते, मातृभूमि की बलिवेदी पर हंसते हंसते, चढ़ा गए जो शीश वीर बलिदानी, चढ़ा गए जो शीश वीर बलिदानी, छाती पर लिख गए वो ही काल की आजादी की अमर कहानी, आजादी की अमर कहानी, अमर कहानी, अमर कहानी, अमर कहानी, अमर कहानी।
SWADHEENTA KI AMAR-GATHA। अभी आप देश की स्वाधीनता के लिए किए गए त्याग, बलिदान और संघर्ष की अनगिनत सुनी अनसुनी कहानियों पर केंद्रित हमारे इस विशेष धारावाहिक की सातवीं कड़ी सुन रहे थे। लेखक थे डॉक्टर हरिकृष्ण देवसरे और निर्देशक थे वीरेन मुंशी। नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे S.M. Zaheer, Banwari Taneja, Subhash Gupta, Kimti Anand, Adil Rana, Satish Pasi, T R Mehta और शोभना जगदीश। कल इसी समय इस धारावाहिक की आठवीं कड़ी प्रसारित की जाएगी।